पाम संडे पर निकलेगा शांति मार्च चर्च एसोसिएशन के तत्वाधान में। Bareilly चर्च एसोसिएशन के तत्वाधान में दिनांक चौदह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को दोपहर एक तीस बजे से साल्वेशन आर्मी कैंप से इस वर्ष सड़े प्रोरोशन शांति माह का आयोजन Bareilly शहर की विभिन्न चर्चेज के द्वारा हर वर्ष के समान इस वर्ष भी किया जा रहा है, जिसमें सभी ईसाई अनुयायी और गुरुओं के द्वारा एक शांति मार्च निकाला जाएगा व पाम संडे के उपलक्ष्य में प्रभु यीशु ख्रिस्त के येरूशलेम नगर में विजय प्रदेश यात्रा को याद किया जाएगा, जिसके अंतर्गत भारत वर्ष व Bareilly शहरवासियों के लिए विशेष प्रार्थनाएं की जाएगी तथा इस उपलक्ष्य में इस प्रेस वार्ता के द्वारा समस्त ईसाई अनुयायियों से अनुरोध किया जा रहा है कि इस शांति मार्च के लिए न केवल अपनी उपस्थिति प्रदान करें परंतु इसके उद्देश्यों की परिपूर्णता के लिए अपने प्रभु से प्रार्थना करें व शांति मार्च के दौरान शांति व्यवस्था बनाए रखने में अपना बहुमूल्य समय प्रदान करें। प्रेस वार्ता में उपस्थित अध्यक्ष पादर जोध सिंह, उपाध्यक्ष पादरी सुनील के मसीह, सचिव पादरी संजीव एस मसीह, कोषाध्यक्ष पादरी अमन प्रसाद, प्रोसेशन इंचार्ज पादरी परमिंदर मैसी, प्रोसेशन कोऑर्डिनेटर पादरी अनिल मैसी व मीडिया इंचार्ज पादरी सुशील मसीह आदि उपस्थित रहे।
ईश्वर का धन्यवाद देते हैं कि फिर से दो हज़ार उन्नीस में Bareilly के अंदर Bareilly चर्चेज एसोसिएशन के माध्यम से फिर से हम एक जुलूस निकालना चाहते हैं जो पाम संडे के उपलक्ष्य में होता है। हर साल निकालते हैं, इस बार फिर से ये योजना बनाई गई है सभी पासवानों के सारे चर्चेज के द्वारा कि इस बार भी ये जुलूस निकाला जाए। इस जुलूस का उद्देश्य रहता है कि समाज के अंदर शांति और प्रेम का संदेश जाए। जैसे प्रभु यीशु मसीह आज से दो हज़ार उन्नीस साल पहले शांति का संदेश लेकर के यरूशलेम में प्रवेश हुए एक बड़े जुलूस के साथ, वैसे ही हम भी इस बार फिर से इस कार्यक्रम को करने जा रहे हैं। और ये कार्यक्रम हम डेढ़ बजे साल्वेशन आर्मी चर्च पर से शुरू करेंगे और शाम चार बजे क्राइस्ट मेथोडिस्ट चर्च जो Bareilly सिविल लाइंस में है, इसमें हम इसका समापन करेंगे। और यह जुलूस शांति, सद्भावना, प्रेम का संदेश देगा। और इसमें हम सारे मीडिया कर्मियों से आग्रह करेंगे कि आप इसमें हमारा सहयोग दीजिए, Bareilly चर्चेज एसोसिएशन का आप आ, साथ दीजिए ताकि हमारे साथ मिल करके इस जुलूस को सफल बनाया जाए। धन्यवाद। प्रभु आपको आशीष दे।
चुनाव है उसको लेकर क्या आप प्रेयर करेंगे प्रभु यीशु से?
हमारी प्रार्थना के विषय ये होंगे, देश के लिए प्रार्थना करेंगे हम, अपने देश के लिए जिसमें शांति बनी रहे, प्रेम बना रहे, अपने प्रदेश के लिए, अपने शहर Bareilly के लिए प्रार्थना करेंगे और पूरे देश के, चाहे किसी भी धर्म, किसी जाति का कोई नागरिक है, हम उनके लिए इसमें प्रार्थना करेंगे और करते चले आए हैं।
शासनिक प्रशासनिक नेताओं को।
और शासन के लिए, प्रशासन के लिए, अपने देश के आई ए एस अफसरों के लिए, पुलिस अधिकारियों के लिए और आ, सारे के सारे जो हमारे जजेस हैं उन सब के लिए, सुप्रीम कोर्ट से लेकर के सिविल कोर्ट तक के सारे जजेस के लिए हम प्रार्थना करेंगे और इसके साथ साथ सारे आवाम के लिए, सारे पब्लिक के लिए हम प्रार्थना करेंगे इसमें। और हम विश्वास करते हैं इस प्रार्थना का प्रतिफल हम सबको प्राप्त होगा।
मेरा नाम पादरी परमिंदर मैसी है।
जी हाँ, पाम संडे लेके क्या?
पाम संडे का ये जुलूस पूरे भारतवर्ष में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका मुख्य कारण ये है कि इसमें आज से दो हज़ार उन्नीस साल पहले प्रभु यीशु मसीह जो सारे जगत का उद्धार करता है, एक बड़ी संख्या में लोगों के साथ यरूशलेम में प्रवेश हुए थे और इस दिन को विजय दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और लोगों ने उनके स्वागत में, उनके welcome में खजूर की डालियाँ, अपने कपड़े जिस रास्ते से वो गुजर रहे थे उस रास्ते में बिछाई और इसीलिए इसको अंग्रेज़ी में पाम संडे और हिंदी में खजूरों के इतवार के रूप में भी मनाया जाता है। इसका मुख्य कारण ये होता है कि हम अपने देश के लिए शांति और सद्भावना के लिए प्रार्थना करते हैं। Bareilly शहर के लिए हम इसमें विशेष प्रार्थना करते हैं। जिस तरह से प्रभु यीशु मसीह ने विजय प्रवेश के के द्वारा पूरे मानव जाति के लिए, पूरे संसार के लिए शांति का पैगाम दिया, उसी प्रक्रिया को हम आगे बढ़ाते हैं और हर वर्ष हम इस जुलूस को आज के दिन मनाते हैं, जिसमें Bareilly की सारी कलीसियाएँ, सारे चर्चेस के पासबान, बिशप्स और तमाम कलीसिया के लोग इसमें सम्मिलित होते हैं। और विशेष रूप से हम इस वर्ष जो चुनाव हमारे भारत में हो रहे हैं, हमारी कामना है, हमारी प्रार्थना है कि हम लोग इस जुलूस के माध्यम से प्रार्थना करेंगे ईश्वर से कि हमारे देश में एक ऐसी सरकार का गठन हो जो हमारे देश की उन्नति के लिए, हमारे देश की तरक्की के लिए नए रास्तों को खोल सके। ऐसी हमारी कामना है, ऐसी हमारी दुआ है। और जैसे आज तक मसीह समाज को, मसीह समुदाय को पूरे भारतवर्ष में स्वतंत्रता है, फ्रीडम है प्रचार की, प्रसार की, अपने विश्वास को को प्रैक्टिस करने की, अपने विश्वास को मानने की और विभिन्न क्षेत्रों में जो स्वतंत्रता हमें हमारी सरकार के माध्यम से आज तक प्राप्त है, यही हमारी कामना आगे भी है कि जो सरकार भी सरकार बनाती है, जो पार्टी संसद में अपने सरकार का बहुमत साबित करती है, हमारा सहयोग जो मसीह समाज है उनके साथ रहेगा। जैसे आज तक हमने विश्वास के साथ, ईमानदारी के साथ अपनी जिम्मेदारियों को भारतवर्ष के प्रति निर्वाह की है, आने वाली सरकार में भी हमारी ये विश्वास योग्यता, हमारा ये प्रयास कि हम पूरे भारत में शांति और सद्भावना के संदेश को दें, ये जारी रहेगा। शुभकामनाएं हमारी उन सभी के लिए जो इस समय लोकसभा के चुनाव में हैं, और मेरी प्रार्थना है जो ईश्वर चाहता है वो पूरा हो सके। धन्यवाद।